नमस्कार दोस्तों, स्वागत है फिर से आपका हमारे इस चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, बात करेंगे हम ओल्ड करेंसीज के बारे में। इंडिया के पुराने नोट्स जो है उनकी क्या प्राइस है, मार्केट में क्या वैल्यू है और कैसे आप वहाँ पे सारा सब कुछ डिटेल में हम यहाँ पे चर्चा करेंगे। अगर आपके पास में पुराने नोट्स है, अगर मैं यहाँ पे स्क्रीन पे जो दिखा रहा सारे की सारी ऑफिशियल यहाँ पे बता रहा हूँ मैं, यहाँ पे ये ये इस नोट की प्राइस है, करंट प्राइस की बात कर रहा हूँ यहाँ पे। तो अगर इनमें से कोई भी नोट आपके पास है तो उसकी प्राइस क्या होगी, ये सारा सब कुछ डिटेल में हम बताएंगे। ऑफिशियल वेबसाइट से थ्रू हम यहाँ पे बता रहे हैं, यहाँ पे कन्फर्म है। और यहाँ पे जो बेचते हो आप, museum of old and new currency of India के द्वारा यहाँ पे ये लिस्ट निकाली गई है सारी की सारी, जिनमें बताया गया है कि कितने आपको अमाउंट मिल सकता है, किस रुपए का, किस नोट का। तो अगर आपके पास पुराने नोट है तो वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, शुरू से एंड तक देखिए। उससे पहले रिक्वेस्ट है आप सभी से, अगर आप नए हो हमारे इस चैनल पर तो सब्सक्राइब कर लीजिए आज ही। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे नोट देख सकते हो एक सौ रुपये यानी कि वन हंड्रेड रुपीज़ का ये रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का बहुत पुराना यहाँ पे नोट है। अगर ये वाला नोट अगर आप में से किसी बंदे के पास है तो डायरेक्ट यहाँ पे म्यूजियम, जी हाँ दोस्तों, museum of India old currencies यहाँ पे आपसे मांग रही है पाँच हज़ार से बीस हज़ार रुपये आपको डिपेंड करता है उसके नंबर्स पे। तो यहाँ पे नंबर के अकॉर्डिंग यहाँ पे वैल्यू फिक्स होती है, लेकिन कम से कम यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये प्राइस आपको मिलेगी। कैसे क्या बेचना है आपको वो सारा सब कुछ डिटेल में हम आपको इस वीडियो के अंदर बताते रहेंगे। वहीं दूसरे नंबर पर आता है यहाँ पे पाँच सौ रुपये का नोट। जी हाँ दोस्तों, भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी किया गया यहाँ पे गांधी जी की फ़ोटो यहाँ पे आप देख सकते हो साइड में लगी हुई है। और इसी के साथ यहाँ पे पांच डॉट आप देख रहे हो थ्री सी एम के ऊपर। तो ये सारे के सारी ऐसे का ऐसा सेम नोट अगर किसी बंदे के पास है, पाँच सौ रुपये वाला बहुत पुराना नोट है, तो उसकी वैल्यू यहाँ पे म्यूजियम के द्वारा, museum of India and currencies के द्वारा यहाँ पे तीन हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये यहाँ पे डिक्लेयर की गई है। तो आपके पास अगर ये इस सेम, मतलब दोस्तों यहाँ पे ये सेम डिटो यह का यही नोट होना चाहिए, पाँच सौ रुपये वाले वो पुराने नोट नहीं होने चाहिए। वहीं यहाँ पे थर्ड नंबर पे आता है reserve bank of India, government of India की तरफ से जारी किया गया। यहाँ पे यह भी बहुत पुराना नोट है, एक तरीके से बहुत ही पुराना रेयर नोट है, जिसकी कीमत यहाँ पे आकलन किया गया है पच्चीस हज़ार से पैंतीस हज़ार रुपये यहाँ पे इसकी प्राइस फिक्स की गई है। दस रुपये का ये मात्र नोट है और एडवर्ड मतलब कि एक तरीके से अंग्रेज़ों के ज़माने वाला नोट कह सकते हैं इसको, जब अंग्रेज़ों का राज था इंडिया पे, क्योंकि यहाँ पे आप फोटो देख सकते हो ये नाइनटीन फिफ्टी के पहले का नोट है। वहीं एक रुपये वाला नोट की बात करता हूँ मैं, एक रुपये का नोट आप सभी को पता है, अभी यहाँ पे बहुत दिन पहले इसकी मतलब बिक्री भी हुई थी ऑनलाइन, यहाँ पे कई लोगों को यहाँ पे पाँच से दस दस हज़ार रुपये तक मिले थे इस नोट के, वो भी सेलेक्टेड जो नंबर्स होते हैं उनके ऊपर यहाँ पे ये प्राइस या बिड सक्सेस होती है। अगर मैं बात करूँ इसमें गवर्नर आप देख सकते हो, सचिव वित्त मंत्रालय द्वारा ये जो रुपया जारी किया गया था, एक रुपये का नोट है अगर आप में से किसी के पास है और पीछे ये जो जहाज़ की फ़ोटो बनी हुई है वैसा का वैसा नोट होना चाहिए। पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार इसकी वैल्यू है। तो आप में से अगर किसी भाई के पास है तो कंफर्म यहाँ पे इसको ये मान के चलिए आपके जेब में पंद्रह हज़ार से पच्चीस हज़ार रुपये पड़े हैं, ये एक रुपया नहीं है। वहीं अगर मैं बात करूँ यहाँ पे ये सीरीज़ नाइनटीन फिफ्टी वाली सीरीज़ कलेक्शन अगर किसी बंदे के पास में है, देख लीजिए आप, जैसे कि यहाँ पे शुरू से एंड तक मैं आपको बताऊंगा। The new coin was designed in 1950, these consist to seven coins from dimension. तो ये दोस्तों यहाँ पे ये सेम टू सेम बहुत रेयर सिक्के हैं सारे के सारे जो सिक्के मैं बता रहा हूँ आपको, रेयर सिक्के। एक रुपया का सिक्का यहाँ पे देख सकते हो, यहाँ पे ये एक आना का सिक्का है यहाँ पे, सॉरी मैं एक आना वन फोर्थ यानी कि चार आना, दो ढाई आना, डेढ़ आना। तो ये सारे के सारे बहुत पुराने सिक्के हैं, बहुत पहले चलते थे जब भारत आज़ाद नहीं हुआ था। तो अभी यहाँ पे म्यूजियम में इन सिक्कों की बहुत बड़ी वैल्यू है। तो अगर किसी भी भाई के पास में ये सिक्के हैं तो ये मान के चलिए बहुत अच्छे आपको दाम मिलने वाले, कंफर्म बीस हज़ार रुपये प्रत्येक सिक्के के आपको दाम मिलेंगे। अगर आपके पास एक आना, दो आना, तीन आना, चार आना या डेढ़ आना, ढाई आना, जिस भी टाइप के आपके पास सिक्के हैं तो आप यहाँ पे बेच सकते हो। बीस हज़ार रुपये आपको मात्र यहाँ पे मिलेंगे कंफर्म। और वहीं अगर अगले नोट की बात करूँ, यहाँ पे अगला नोट देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पे आप अगला नोट यहाँ पे देख सकते हो। यहाँ पे एक तरीके से 1950 से पहले का ये भी 1800-1700 के आसपास का नोट है, जिसकी कीमत यहाँ पे पैंतीस हज़ार से पैंतालीस हज़ार रखी गई है। वहीं एक रुपये का बहुत पुराना यानी कि स्टार्टिंग वाला जो नोट दिखा रहा हूँ मैं, गांधी जी की फ़ोटो छपी हुई है और ये बहुत ही मतलब एक तरीके से 1960 से 1970 के बीच में चला करता था। तो सोलह हज़ार से बाईस हज़ार रुपये के समथिंग यहाँ पे इसकी ये कीमत है। अगर आपके पास में है ये नोट तो आप अभी यहाँ पे कांटेक्ट करिए और नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि आपके पास कौन से सिक्के हैं। साथ ही साथ अपनी इन्फॉर्मेशन, अपना contact number ज़रूर दीजिए, जिससे कि डायरेक्ट आपसे यहाँ पे मतलब एक तरीके से कांटेक्ट किया जा सकते हैं। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट नोट की मैं बात करता हूँ यहाँ पे one rupees government of India, यहाँ पे नंबर आप देख सकते हो। यहाँ पे सबसे मोस्ट यहाँ पे अगर आप में से किसी भी भाई के पास सेम टू सेम डिट्टो यहाँ पे ये नोट है तो कोई भी म्यूजियम हो, चाहे इंडिया का वो म्यूजियम हो या इंटरनेशनल म्यूजियम हो, आप वहाँ पे सोल्ड कर सकते हो इसको। कंफर्म बहुत बड़ी रकम आपको मिलने वाली है, क्योंकि ये नोट बहुत ही रेयर किस्म का नोट है। पूरे इंडिया की अगर मैं बात करूँ तो 10-15 नोट होंगे ऐसे। तो अगर आप में से किसी के भी पास है एक लाख से एक लाख पच्चीस हज़ार के आसपास आपको यहाँ पे अमाउंट मिल सकता है इस एक रुपये के नोट का। सबसे पहले यही जारी किया गया था भारत सरकार के द्वारा, सॉरी यहाँ पे उस टाइम भारत सरकार नहीं थी एक तरीके से, लेकिन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक तरीके से ब्रिटिश के द्वारा ये संचालित किया गया था। अगर बात करूँ यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के पहले दस रुपये के बारे में, तो यहाँ पे देख सकते हो स्क्रीन पे पहले दस रुपये का जो नोट चलता था, जहाँ पे मतलब दस रुपये की वैल्यू एक तरीके से दस लाख के बराबर होती थी, दस लाख से भी ज़्यादा की थी हाँ दोस्तों। तो तब का ये है। और यहाँ पे इसकी आप प्राइस देख सकते हो एक लाख के आसपास यहाँ पे इसकी प्राइस आपको मिल जाएगी अगर आपके पास में ये नोट अवेलेबल है। कॉन्टेक्ट करिए, नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए कि कौन सा सिक्का या कौन सा नोट आपके पास में, ईयर आप साथ में मेंशन करें, जिससे कि आपको कंफर्म आपको मतलब उस नोट की या उस सिक्के की प्राइस एक्चुअल में मालूम पड़ जाएगी और डायरेक्ट आप सोल्ड भी कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, कॉन्टैक्ट आपसे कर लिया जाएगा। सिक्के देख सकते हो आप, ऐसे सिक्के अगर आपके पास में है दो पैसे का, या फिर अगर मैं बात करूँ पाँच पैसे, दस पैसे का सिक्का, ये सारे के सारे सिक्के शेप आप ध्यान रखिए, ऐसा ही शेप आपका होना चाहिए सिक्के का। तो सिलेक्टेड ऐसे भी कि कोई शेप है तो आराम से आप उसको पास में रखिए, ना कि फेंके उसको, क्योंकि कंफर्म वो जो सिक्का है वो पाँच पचास हज़ार तक आपको दे सकता है। जी हाँ दोस्तों, बीस हज़ार से पचास हज़ार तक की उसकी रेट है। फाइनली यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, जी हाँ दोस्तों, एक रुपये का यहाँ पे ये सिक्का देख रहे हो, एक रुपया जिस पे गांधी जी की फ़ोटो नहीं है, ये ध्यान रखना, भारत सरकार का एक ये लोगो बना हुआ है, भारत सरकार का यहाँ पे सत्यमेव जयते वाला, ये सारे के सारे। अगर मैं फाइनली बात करूँ, नीचे देख सकते हो यहाँ पे स्क्रीन पे ओल्ड कॉइन्स, सारे जो old coins है उनकी रेट भी यहाँ पे फाइनली यहाँ पे लिस्ट निकाल दी गई है। तो ये रेट के हिसाब से यहाँ पे प्राइस डिसाइड होगा। देख सकते हो ओल्ड इंडिया कॉइन्स 1835 यानी कि 1835 से उन्नीस सौ सैंतालीस के आसपास के सिक्के, क्वार्टर आना, क्वार्टर आना, क्वार्टर आना, ये सारे के सारे जो बहुत पुराने पहले स्टार्टिंग में निकाले गए थे भारत सरकार के द्वारा एक तरीके से, तो वो सारे के सारे पुराने देख सकते हो। हाफ पीस, वन आना, वन अपॉन ट्वेल्व आना यानी कि एक बटा बारह आना, दो आना, तो ये सारे के सारे सिक्के अगर किसी भी भाई के पास है नीचे कमेंट बॉक्स करिए, नीचे कमेंट करिए कितने क्या है प्राइस, कितना है, सारा सब कुछ यहाँ पे डिटेल में हम आपको कांटेक्ट कर लिया जाएगा। कांटेक्ट आप ज़रूर वहाँ पे छोड़े जिससे कि डायरेक्ट आपसे कांटेक्ट कर लिया जाएगा। तो ये थी सारी की सारी डिटेल आपको मैंने बता दी यहाँ पे currency, और ये यहाँ पे ऑफिशियल म्यूजियम के द्वारा यहाँ पे परचेज किए जा रहे हैं सारे के सारे कॉइन्स। जी हाँ दोस्तों, अगर आप में से किसी के भी पास में सौ दस रुपये के जितने भी पुराने, जितना पुराना यहाँ पे होता है, और दोस्तों बार बार मैं इस नोट को बता रहा हूँ, कंफर्म एक लाख रुपए का ये नोट है। अगर किसी भाई के पास में है तो एक लाख से ज़्यादा भी यहाँ पे म्यूजियम वाले कंफर्म यहाँ पे देते हैं। तो ये थी सारी की सारी इन्फॉर्मेशन नोट से रिलेटेड। तो अभी दोस्तों फाइनली यहाँ पे यही कहूँगा मैं, अगर आपके पास में है कोई भी पुराना नोट या सिक्का तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करिए। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए, लाइक शेयर तथा सब्सक्राइब जरूर करें।